आइए अब हम चलते हैं लेक्चर नंबर टू की तरफ, जहां पर हम फॉर्मेशन पढ़ेंगे Haloalkane की। यानी कि हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है Haloalkane and haloarene, haloarenes, और उसका लेक्चर नंबर टू है आज। देखिए इसमें हमें क्या पढ़ना है, इसमें हमें सबसे पहले डिस्कस करना है फॉर्मेशन ऑफ Haloalkane, कि ये जो Haloalkane है ये बनता कैसे है, ये कैसे बनेगा, फिर उसकी प्रॉपर्टी देखेंगे, फिर उसकी रिएक्टिविटी का डिस्कशन हम करेंगे, कैसे कैसे रिएक्ट करता है। सबसे पहला जो फॉर्मेशन है वो फॉर्मेशन है जी आपका कहां से, वो फॉर्मेशन आपका सबसे पहला होगा फ्रॉम अल्कोहल। फ्रॉम अल्कोहल यानी कि अल्कोहल से क्या बनता है जी, Haloalkane बनता है। कैसे बनता है, लेट्स सपोज हमारे पास सबसे सिंपलेस्ट अल्कोहल है, आर ओ एच हमने ले लिया है और इसको रिएक्ट करवाया है हमने किसके साथ, एच एक्स के साथ। एच एक्स क्या है जी, अपना हेलोजन है। और जो एनसीईआरटी की अगर मैं बात करूं तो यहां पर एच सी एल गिवन है, लेकिन हम H F, H C L, H B R, H I सारे ही डिस्कस करेंगे। कैसे डिस्कस करेंगे एक बार ये देखो, जो आपको ये दिख रहा है, जो ये H C L H X आपको दिख रहा है, ये टूटेगा एच प्लस और सी एल माइनस में। अब क्या होगा, अब जो ऑक्सीजन के लोन पेयर हैं वो अटैक मारेंगे इस पॉजिटिव चार्ज पे। इस पॉजिटिव चार्ज पे अटैक तब मारेंगे तब ये टूटेगा H plus, और यहां पर आप क्या ले सकते हैं, यहां पर आप अगर एच सी एल होता तो एच सी एल माइनस, और यहां पर क्या लिख सकते हैं आप, एच एक्स। तो यहां पर यह अटैक मारेगा। अटैक करने के बाद क्या होगा सुनना जी, अटैक का मतलब क्या होता है, अपने पास ये है जी ऑक्सीजन, ये रहा, वो एक बॉन्ड जुड़ा हुआ है आर के साथ, ये रहा, और एक बॉन्ड किसके साथ जुड़ा हुआ है, एच के साथ है, ये रहा। और इस पे अटैक मारने का मतलब यहां पर एच प्लस था, इनके बीच में ये बॉन्ड बना देंगे, अटैक मारने का ये मतलब होता है। अब इलेक्ट्रॉन दिए किसने है, ऑक्सीजन ने, और जो इलेक्ट्रॉन डोनर है उस पे चार्ज कैसा आता है जी, पॉजिटिव चार्ज आता है। अब इस पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। अब क्या होगा, अब लिविंग ग्रुप का कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूं। लिविंग ग्रुप का क्या कॉन्सेप्ट होता है, यहां पर देखना जी, कॉन्सेप्ट ऑफ लिविंग ग्रुप मतलब जो छोड़ के जाएगा, concept of leaving group LG लिख लो, देखो कहीं भी अगर कार्बन है, कार्बन से कुछ भी जुड़ा हुआ है, अगर यहां पर ऐसा मॉलिक्यूल है जो टूटने के बाद क्या हो जाए, न्यूट्रल हो जाए। जैसे अगर इस बॉन्ड को मैं तोड़ दूं तो यहां पर क्या बन जाएगा, H2O, यानी कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लिविंग ग्रुप क्या होता है, जो न्यूट्रल हो, जो नेचर में कैसा हो जी, न्यूट्रल हो। अगर मान लो इसकी जगह क्या होता है, इसकी जगह केवल हाइड्रोजन होता और यहां पर क्या लगा होता है, Cl, तो दूसरे नंबर पर लिविंग ग्रुप कौन होता, Cl। अब Cl living group क्यों है, क्योंकि क्लोरीन के पास क्या है जी, वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है, वैकेंट डी ऑर्बिटल है, तो ये अच्छा लिविंग ग्रुप है। उसके बाद नंबर तीन पे हम क्या देखते, नंबर तीन पर अगर कहीं भी रेजोनेंस हो रही है तो वो लिविंग ग्रुप होता। फिर हाइपर कंजुगेशन इंडक्टिव वो देखेंगे। मेन तीन है जी, मेन आप ये याद रखें शुरू में। यहां पर अगर ये बॉन्ड टूट जाए तो क्या ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल निकलेगा? बिल्कुल निकलेगा जी। अगर ये बॉन्ड यहां से टूटता है तो बाहर क्या जाएगा जी, यहां देखो, यहां आर, इस पे प्लस चार्ज आ जाएगा और यहां पर H2O बाहर निकल जाएगा। अब एच आर पे प्लस चार्ज कैसे आया, सुनना जी। देखो आर मतलब है कार्बन चेन, कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड बना हुआ है, यहां पर पॉजिटिव चार्ज रहा होगा, और जो पॉजिटिव चार्ज है इन दोनों में से इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू कौन ज्यादा है, ऑक्सीजन की 3.5 होती है जी और कार्बन की 2.5 होती है जी। ये sp3 hybridised carbon की है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज्यादा, तो ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन ये ले लेगा और दोनों इलेक्ट्रॉन ये ले लेगा, इसका ऑक्सीजन का पॉजिटिव चार्ज खत्म, तो इस कार्बन पे कैसा चार्ज आ जाएगा जी, यहां पर आ जाएगा जी पॉजिटिव चार्ज। तो यहां पर आर पे कैसा चार्ज जनरेट हो चुका है जी, यहां पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो चुका है। अब अगर रीअरेंजमेंट इसमें हो सकती है तो आप करवाएं। अब रीअरेंजमेंट का मतलब क्या होता है वो भी देखेंगे। देखो जी यहां पर क्या प्रेजेंट है, फिर है जी X माइनस, यानी कि क्या प्रेजेंट है अपने पास, कोई भी हेलोजन, और ये इस पे अटैक मारेगा और यहां से क्या बन जाएगा जी, यहां पर आर एक्स बन जाएगा और साथ में क्या निकला हुआ है, प्लस एच टू ओ। ये इसकी फॉर्मेशन हो गई। एच एक्स मतलब क्या है जी, Haloalkane की आपके पास फॉर्मेशन यहां पर हो चुकी है। ये है जी फॉर्मेशन का रूल, एच एक्स कैसे बनता है। अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं यहां पर ले लो जी सिंपल आर ओ एच, ठीक है जी, इसको रिएक्ट करवाते हैं हम, यहां पर लेते हैं एच एफ, यहां पर लेते हैं एच सी एल, यहां पर लेते हैं एच बी आर, यहां पर लेते हैं एच आई। तो इनमें देखो क्या क्या प्रोडक्ट बनेगा, पहले तो ये देखो प्रोडक्ट सिंपल है जी। इसमें हमें क्या देखने को मिला इस मैकेनिज्म में, इस मैकेनिज्म में जो देखने को मिला है मैं यहां लिख देता हूं जी इस कोने में। देखो जी क्या है जी, शुरू में आर ओ एच था, ये रहा जी आर ओ एच, और उसमें क्या डाला है, उसमें डाला है जी एच एक्स। एच एक्स डालने के बाद क्या बना है, यहां बना है आर एक्स, यहां है आर एक्स लिख सकते हैं, ये रहा आर एक्स प्लस क्या है जी, एच टू ओ। आप डायरेक्ट कैसे करेंगे, डायरेक्ट देखो यहां पर आर ओ एच लिखें, यहां पर क्या लिखें, एच और एक्स लिखें, या एक्स और एच लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो यहां पर इस बॉन्ड को तोड़ दे, यहां पर, यहां से क्या बाहर निकल जाएगा, ये निकल गया जी आपका एच टू ओ। और ये निकलने के बाद यहां क्या बचा है जी आपका, यहां देखो यहां क्या बचा है, आर एक्स, ये बन जाएगा जी क्या यहां पर आर एक्स। ये मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन है, ऐसे मॉलिक्यूल आप डायरेक्ट बना सकते हैं। यानी कि एक्स किसके साथ जुड़ा है, आर के साथ जुड़ा है। जो हेलोजन आएगा अपना, कैसा हेलोजन, देखो यहां पर आर ओ एच है तो यहां पर क्या बनेगा, हेलोजन आ जाएगा और ये एच टू बाहर निकल जाएगा, एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। यहां से देखो जी, यहां से एच टू ओ बाहर निकलेगा, ठीक है जी। एच टू ओ बाहर निकलने के बाद क्या बनेगा जी, यहां बनेगा आर एफ प्लस यहां पर निकल जाएगा एच टू ओ। अब बात करता हूं सेकंड केस की। सेकंड केस में क्या होगा, यहां से फिर से क्या बाहर निकल जाएगा, एच टू ओ और बन जाएगा आर सी एल प्लस क्या, एच टू ओ। अगले केस की अगर मैं बात करूं, हर केस में ऐसे बोल सकते हैं, यहां से फिर से क्या निकल जाएगा, क्या निकल जाएगा जी, एच टू ओ और क्या बच जाएगा, आर और बी आर. यहां बन गया जी आर बी आर प्लस क्या बन गया जी, H two O. Next case में ऐसे ही हम डायरेक्ट देख सकते हैं, अब तो हमें पता लग गया एच टू ओ बाहर निकलेगा, ये बनेगा जी आर आई प्लस क्या एच टू ओ। ये सारे के सारे प्रोडक्ट बन सकते हैं। जैसा मैंने शुरू में बताया था, हेलोजन होते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और ये क्या है जी, एटी एस्टेटाइन। इन सब की रिएक्टिविटी देखी है हमने, एस्टेटाइन की नहीं देखी है क्योंकि ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ये रिएक्शन करेगा ही नहीं, इसलिए इसके अलावा हम चारों की रिएक्टिविटी देख लेंगे। अब रखते हैं जी इनका नाम कैसे, इसको बोल देते हैं जी ए पहले वाले को, दूसरे वाले को बी और तीसरे वाले को सी, चौथे वाले को डी। यानी कि एच एफ लिया तो ए बोला, एच सी एल लिया तो बी, एच बी आर लिया तो सी, एच आई बोला तो डी। इनमें फास्ट रिएक्शन किसकी होगी, सबसे फास्ट होगी जी किसकी, डी की, फिर सी की, फिर बी की, फिर ए की। वेरी सिंपल है जी। अब आप कहोगे कैसे पता लगा रिएक्शन कैसे होगी, देखो जी यहां पर अगर मैं फॉर्म करवाऊं इसके साथ में अलग, देखो पहले यहां पर मैं फॉर्मेशन करवाऊं, एच एफ ले लिया मैंने, ये रहा एच एफ, या फिर यहां ले लेते हैं, यहां पर ले लूं मैं एच एफ ले लिया, यहां पर थोड़ी सी बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी, एच सी एल ले लिया, एच बी आर में और ज्यादा बॉन्ड लेंथ हो जाएगी, एच आई में और ज्यादा लंबी बॉन्ड लेंथ हो जाएगी। क्योंकि जैसे fluorine, chlorine, bromine, iodine down the group जा रहे हो, एटम का साइज बढ़ रहा है, और एटम का साइज बढ़ेगा तो इनके बीच की डिस्टेंस बढ़ेगी और इनके बीच की डिस्टेंस बढ़ेगी, तो ये जो गैप है, ये जो रेडियस है एटॉमिक रेडियाई वो बढ़ती चली जाएगी, और जितनी रेडियाई बढ़ेगी उतना बॉन्ड वीक होगा, उतना इजीली बॉन्ड टूट जाएगा। तो एच आई में सबसे पहले H plus और आई माइनस में टूटेगा, एच बी आर में इसके कंपैरिजन में स्लो टूटेगा, और एच सी एल में तो और स्लो टूटेगा एच बी आर से, और एच एफ में सबसे स्लो टूटेगा, इसलिए रिएक्टिविटी का ऑर्डर ये रहेगा। या फिर आप सिंपली क्या कह सकते हो, रिएक्टिविटी ऑर्डर। रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या रहेगा इनके केस में, सुनना जी। यहां पर है जी एच एफ, यहां पर है एच सी एल, यहां पर है एच बी आर, और लास्ट में है जी आपका क्या, एच आई। सबसे फास्ट कौन रिएक्शन देगा, एच आई, फिर एच बी आर, और फिर ये सबसे स्लो रिएक्शन देगा कौन, एच एफ। एक्सप्लोजिव नेचर होगा, कैसे होगा ये भी डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। ये थी फॉर्मेशन ऑफ अल्कोहल। अगर आपके पास रीअरेंजमेंट हो रही है वो करवाएं। अब रीअरेंजमेंट का क्या लफड़ा है वो सीख लेते हैं। देखो जी, आपके पास है जी सी एच थ्री, यहां लिखो सी एच थ्री, यहां पर सी एच टू, यहां पर सी एच टू, और यहां लगा हुआ है जी आपके पास ओ एच, और यहां पर क्या जाएगा जी, यहां पर मान लो आपके पास एच एक्स है, ठीक है जी। एच सी एल गिवन होगा, हमेशा सी एल गिवन होगा एनसीईआरटी में, लेकिन एच एक्स होता है, ठीक है जी। इसमें क्या होगा, इसमें सिंपल सी बात है, ये टूटेगा किसमें, ये H plus और ये क्या, हेलोजन माइनस। अब इसके लोन पर इस पे अटैक मारेंगे, अटैक मारते ही क्या बन जाएगा, देखना जी, C H three, C H two, C H two, यहां पर ओ, ओ एक बॉन्ड H के साथ था, एक बॉन्ड ये बन गया, यहां पर कैसा चार्ज आया जी, पॉजिटिव चार्ज। अब देखो कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड है ये, ये बॉन्ड टूटेगा तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा, oxygen is being higher electronegative element than carbon, तो पॉजिटिव चार्ज कहां बन जाएगा जी, C H two, C H two, इस पे पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा, और यहां से क्या निकल जाएगा जी, एच टू ओ मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा। अब पहली बात, अगर मैं बोलूं कि जो हेलोजन माइनस था वो इस पे अटैक मारे तो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, C H three, C H two, C H two, और यहां पर क्या जुड़ जाएगा आपका, हेलोजन एक्स जुड़ जाएगा।
लेकिन मैंने वर्ड यूज किया यहां पर, आप क्या करवाएं, रीअरेंजमेंट। रीअरेंजमेंट का मतलब क्या है, ये मॉलिक्यूल है जी, इधर लिखते हैं C H three C H two C H two, इस पे कैसा चार्ज है जी, पॉजिटिव। अब इसमें स्टेबिलिटी चेक करें, ये जो कार्बन दिख रहा है आपको, इसकी स्टेबिलिटी बताओ, इसकी स्टेबिलिटी क्या रही होगी। यहां पर हाइड्रोजन है, यानी कि इस केस में कितने अल्फा हाइड्रोजन आपको दिख रहे हैं। देखो जी, C H three C H H C H two, यहां पर ऐसे दिख रहा होगा। ये कार्बन है जी, इसके बगल में ये अल्फा कार्बन है और ये दो अल्फा हाइड्रोजन आपको दिख रहे होंगे, यानी कि यहां पर केवल दो अल्फा हाइड्रोजन है। अब क्या करवाएंगे जी, अब हम शिफ्टिंग करवा देंगे, शिफ्ट मरवा देंगे, इस हाइड्रोजन को यहां ले आएंगे और जैसे ही हाइड्रोजन यहां जाएगा तो क्या हो जाएगा, सी एच थ्री सी, नीचे वाला हाइड्रोजन एज इट इज, ऊपर पे पॉजिटिव चार्ज, यहां पर दो हाइड्रोजन थे पहले ही, एक और आ गया तो कितने हो गए, सी एच थ्री हो गए। अब देखना जी, अब सुनना, अब इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है तो अल्फा कार्बन एक ये है और एक ये है, जो अल्फा कार्बन पे हाइड्रोजन जुड़े हुए वो अल्फा हाइड्रोजन हुए, टोटल अल्फा हाइड्रोजन यहां सिक्स हुए, सिक्स अल्फा हाइड्रोजन। अब इनमें से इसको नाम ए दे दो, इसको नाम बी स्ट्रक्चर दे दो। ए और बी में से कौन ज्यादा स्टेबल है, अल्फा हाइड्रोजन दो है, अल्फा हाइड्रोजन छह है, तो ये मोर स्टेबल है। लेस स्टेबल से हायर स्टेबल की तरफ हम जाए हैं, एक हाइड्रोजन को हमने क्या करवा दिया, शिफ्ट करवा दिया है, रीअरेंज करवा दिया है, इसी को नाम दिया जाता है रीअरेंजमेंट। क्या बोला है जी, रीअरेंजमेंट। किसकी, ऑफ कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन जहां बना था उसको फिर से रीअरेंज हमने करवा दिया और जहां पे ज्यादा स्टेबल है वहां पे लेके चले गए। ठीक है, हमें यह पता लग चुका है कौन सा ज्यादा स्टेबल है, कौन सा ज्यादा स्टेबल है, यही तो पता करना था, यही तो पता करना था जी। अब ये ज्यादा स्टेबल है तो मैं क्या करूंगा, सी एच थ्री, यहां पर सी एच, यहां पर सी एच थ्री, इस पे कैसा चार्ज, पॉजिटिव, ये सी एच थ्री, ये सी एच थ्री, इस कार्बन पे एक एच नीचे था वो मैंने साइड में लिख लिया। अब कौन आएगा, अब आएगा एक्स माइनस और इस पे अटैक मार देगा, और अटैक मारते ही देखो क्या बन जाएगा, यहां सी एच थ्री, यहां कार्बन, यहां सी एच थ्री। एक तो इसके पास क्या है जी, एक तो हाइड्रोजन है, ये लिख दिया, और दूसरा इसके पास क्या जुड़ जाएगा जी, हेलोजन जुड़ जाएगा, एक्स जुड़ जाएगा। यानी कि यहां पर जो हेलोजन की फॉर्मेशन हुई है वो कार्बन दो कार्बन से जुड़ा है, यानी कि यहां पर सेकेंडरी है। कैन, कौन सा है जी? सेकेंडरी। और यहां पर जो हमने डायरेक्ट जोड़ा है, ये देखो, ये हैलोजन जिस कार्बन से जुड़ा वो एक कार्बन से जुड़ा है, तो ये कौन सा है जी? ये प्राइमरी है जी। Haloalkane की फॉर्मेशन है, ये सेकेंडरी है, ये प्राइमरी है, ये ज्यादा स्टेबल होता है। तो आप ये न बनाएं, आप प्रोडक्ट बनाएं, ये, ये न बनाएं। समझ में आई बात? रीअरेंज करवाएं, थोड़ा बहुत बनता है ये, कोई बात नहीं, बट मेजर प्रोडक्ट यही होता है, बहुत ज्यादा अमाउंट में बनता है तो बहुत कम बनता है, इसलिए हम इसको नेग्लेक्ट और यही बना देते हैं। इसे कहते हैं रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन। ठीक है जी, आप देख सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये रहा जी, ये मामला शुरू किया था, आज देख सकते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखें आप, बिल्कुल ध्यान से। अगला देख सकते हैं आप, ये रहा जी, बिल्कुल ध्यान से। ठीक है, कोई समस्या नहीं, अलग-अलग कलर से दिखा रखा तो आपको विजिबल होगा। उसके बाद हमने देखा है ये जी, ठीक है जी, ये रीअरेंजमेंट करवाया है जी। ठीक है, उसके बाद हम आगे चल लेते हैं। ठीक है जी, अब चलते हैं आगे की तरफ। अगर इसी में एक बात और बन जाए, अगर एक केस और बन जाए, एक केस का मतलब क्या है, हम इस रिएक्शन को फर्दर आगे करवाना चाहें, आगे मतलब अगर कोई मुझसे कह दे कि मैं इस रिएक्शन में व्हाइट कलर, इस रिएक्शन में NaBr plus H two S O four डालूं तो किस रिएक्शन में, किसी अल्कोहल में, कैसे मैं बता रहा हूं। यहां से देखना जी, यहां का जो सोडियम है और यहां का एक हाइड्रोजन है वो एक्सचेंज हो जाएंगे, केवल एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी, सिंपल डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जिसे बोलते हैं। यहां पर क्या हो जाएगा जी, एक H आएगा तो ये तो बन जाएगा जी HBr, ठीक है, प्लस यहां पर एक Na जाएगा, ये रहा एक Na, H कितना गया था जी यहां से, एक ही गया था, एक यहां पर जाएगा NaHSO4, ये बन जाएगा। इसमें देखो वही रिएक्शन तो हो गई जी, ये किसकी, HBr की। अभी तो हमने किया था, अभी तो हमने HBr के साथ किया था। देखो ये रहा, HBr के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या लग जाएगा, Br लग जाएगा, सिंपल सी बात है। तो इस केस में भी क्या लगता है, HBr। कैसे, वो कहता है मैंने ROH एल्कोहल ले लिया, उसमें मैं क्या रिएजेंट डाल देता हूं, ये प्लस कर लो या एरो पे डाल दो, क्या NaBr plus H two S O four डाल दूं तो क्या प्रोडक्ट बनेगा। प्रोडक्ट बनने वाला बड़ा सिंपल है, OH हटाओ, Br लगाओ, R यहां पे क्या Br plus H two O plus, वो आपके पास N A H S O four बना हुआ है। ठीक है, इसमें सिंपल ही तो है। देखो यहां पे क्या बनेगा, HBr। अच्छा ये HBr बनता है किसमें, इन सिटू, इन सिटू।
इन सिटू बोलते हैं इसे। इन सिटू का मतलब क्या है? मतलब जब आप रिएक्शन करवाते हो, रिएक्शन के बीच में आपके पास क्या बनेगा? एच बी आर, और ये बनेगा रिएक्शन के बीच में, और रिएक्शन के बीच में बनेगा तो प्रोडक्ट क्या बना देगा? एच बी आर बना देगा। एच बी आर क्या है आपके पास, क्या बोलोगे एच बी आर को? ये भी Haloalkane है, Haloalkane, ठीक है। अगर इसको और अच्छा नाम देना चाहो तो यहां लिखो ब्रोमो एल्केन है जी। क्या है? ब्रोमो एल्केन। यहां पर आपको ब्रोमो एल्केन की फॉर्मेशन मिल जाएगी, ब्रोमो एल्केन बनता है। इसमें कोई समस्या है तो कमेंट करें, मैं कमेंट देखूंगा आपके, बिल्कुल ध्यान देंगे, ठीक है जी। ठीक, अब आगे चलते हैं। आगे हम पढ़ते हैं एक टेस्ट, बहुत अच्छा टेस्ट है, बहुत काम आता है, उसका नाम है ल्यूकास टेस्ट। ल्यूकास टेस्ट, इस टेस्ट में सबसे पहली बात तो आप रिएजेंट क्या-क्या लेते हैं वो पता होना चाहिए। इसमें लेते हैं जी एक तो concentrated H C L plus Z N C L two, इसे क्या नाम देते हैं? ल्यूकास रिएजेंट। क्या नाम देते हैं? ल्यूकास रिएजेंट। इसका काम क्या होता है सुनना जी। एच सी एल तो आपके पास है ही, एच सी एल है तो क्या बनाएगा? एल्कोहल बनाएगा, ठीक है जी। देखो ये तो रहा, एच सी एल है, एल्कोहल है, एच सी एल है तो क्या बनाएगा? Haloalkane बनाएगा। एल्कोहल से फॉर्मेशन करवाएंगे, ये वाटर बाहर निकल जाएगा। अब इसी में ये मामला कहता है। और एक चीज और ध्यान दो, एक चीज हमने ये देखी है, इसमें कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन होती है, कार्बोकैटायन बनता है। अब देखो, मान लिया मेरे पास सिंपल आर ओ एच और उसमें डाल दिया मैंने क्या, ल्यूकास टेस्ट डाल दिया, ल्यूकास रिएजेंट बोलो आप, ल्यूकास टेस्ट नहीं, ल्यूकास, ये ल्यूकास रिएजेंट है, ल्यूकास एल आर है, ल्यूकास रिएजेंट, ये डाल दिया। ये एल्कोहल कौन सा है जी? ये है जी मान लो प्राइमरी एल्कोहल। तो यहां पर आपको जो मिलेगा क्या मिलेगा? आर सी एल मिल गया मान लिया। जो भी यहां पर प्रोडक्ट आपको मिलेगा, प्रोडक्ट लिखो सीधा सीधा, जो भी यहां पर प्रोडक्ट मिलेगा उसमें क्या चेंज आएगा? देखो जी, ये जो शुरू वाला आपको दिख रहा है ये, ये सोल्यूबल है जी लुकास में, सोल्यूबल। और ये जो प्रोडक्ट बनेगा ये प्रोडक्ट क्या बन जाएगा जी आपका? इनसोल्यूबल बन जाएगा। किसमें? In Lucas reagent. Lucas reagent में सोल्यूबल नहीं होगा, और ये सोल्यूबल है किसमें? ल्यूकास रिएजेंट में। अब सोल्यूबल होना ना होने का क्या मतलब है? ये बनेगा सॉलिड फॉर्म में, यानी क्या बनेगा? ये सॉलिड फॉर्म में बनेगा, और सॉलिड फॉर्म में बनेगा तो ये क्या है? इनसॉल्यूबल। कोई भी रिएक्शन करवाते हैं, ये कंटेनर है जी अपने पास, इसमें हमने इधर से ए डाल दिया और इधर से क्या डाल दिया, इधर से बी डाल दिया, और ये दोनों क्या हुए, मिक्स हुए। मिक्स होने के बाद कुछ सॉलिड मान लो नीचे बन के बैठ जाए, ये रहा सॉलिड, मान लिया नीचे बन के बैठ गया। अब ये सोल्यूबल नहीं है, नहीं घुल रहा इसमें, इनसोल्यूबल है, तो ये नीचे जो सॉलिड की फॉर्म में बैठा है, जो सोल्यूबल नहीं है, उसे प्रेसिपिटेट कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन। तो ये बनेगा आपके पास भी प्रेसिपिटेट, नाम रख दूंगा मैं क्या, पीपीटी। और यहां जो पीपीटी बनती है इसी को नाम देते हैं टर्बिडिटी। क्या नाम देते हैं जी? टर्बिडिटी। ल्यूकास टेस्ट में जो पीपीटी बनती, पीपीटी बनती है, प्रेसिपिटेशन फॉर्मेशन होती है, उसे टर्बिडिटी कहते हैं। जो प्राइमरी अल्कोहल होंगे उसकी वो टर्बिडिटी क्या करेंगे, मतलब झाग सा बनता है इसमें, ये सॉलिड बनेगा और झाग सा बनाएगा थोड़ा सा, ठीक, कुछ टाइम के बाद टर्बिडिटी आती है उसमें। क्या आती है जी? टर्बिडिटी। कितने टाइम में आते हैं? इन अप्रोक्सीमेटली थर्टी मिनट, तीस मिनट का टाइम ले लेती है। और तीस मिनट का टाइम एक रिएक्शन के लिए बहुत ज्यादा हो जाता है। कुछ बुक्स कहती हैं तीस मिनट का टाइम ज्यादा है, इसलिए हम यहां पर लिखेंगे नो टर्बिडिटी। कोई टर्बिडिटी आपको देखने को नहीं मिलती। किस केस में? प्राइमरी अल्कोहल में। अब सुनना, अब अगर आ जाए आर ओ एच, ये आर जो लिया है ये इस तरीके से अरेंजमेंट है, कौन सा अल्कोहल बना दिया आपके पास? Secondary alcohol. इसमें आप ल्यूकास रिएजेंट डालोगे, आपकी टर्बिडिटी आएगी, बिल्कुल आएगी जी, बिल्कुल टर्बिडिटी आ जाएगी, टर्बिडिटी, ठीक है जी। टर्बिडिटी कितने में? पांच से दस मिनट का टाइम लेगी, ठीक है जी, टर्बिडिटी आपकी बिल्कुल आ जाएगी, ठीक है जी। मैं बताऊंगा क्या मामला टर्बिडिटी, टर्बिडिटी का। तो यहां से अगर आप आर ओ एच ले लो और कौन सा अल्कोहल ले लो, टर्सरी अल्कोहल, आपने क्या किया, आपने डाला क्या, ल्यूकास रिएजेंट, टर्बिडिटी आ जाएगी इमीडिएटली, इमीडिएटली टर्बिडिटी आ जाएगी। इसको मैं I double M से रिप्रेजेंट कर दूंगा, ठीक है जी। I double M turbidity किसमें, इन सेकंड्स, इन मतलब पांच सेकंड मान लो, इन अप्रोक्सीमेटली क्या फाइव सेकंड्स, ठीक है, या फिर बहुत फास्ट लिख सकते हैं आप, इमीडिएटली मतलब पांच सेकंड मतलब टर्बिडिटी बनेगी फास्ट, ठीक है जी। अब ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये क्या बताता है? देखो ल्यूकास टेस्ट एक टेस्ट होता है जो क्या बताता है कि आपके पास प्राइमरी या सेकेंडरी या टर्सरी अल्कोहल प्रेजेंट है, उनमें डिस्टिंग्विश कर देता है।
डिस्टिंग्विश या फिर डिफरेंशिएट कर देता है। डिफरेंशिएट मतलब इन अल्कोहल में कौन सा प्राइमरी है, कौन सा सेकेंडरी है, कौन सा टर्सरी है, ये बता देता है। लेकिन इसमें किसी भी टाइप का कोई नो सिंपल होना चाहिए। ये क्या होना चाहिए जी? सिंपल, मतलब किसी तरह का रेजोनेंस वगैरह या एरोमेटिसिटी वगैरह, प्लस एम इफेक्ट वगैरह कुछ नहीं हो। ठीक है, हुआ तो क्या करेंगे आप, इसे बड़ा गौर से देख सकते हैं जी, बिल्कुल आसानी से आप इसके बारे में जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं, बहुत आसान है जी। ठीक है जी, आगे चलें जी, चलें जी आगे, ठीक, आगे चल लेते हैं। अब अगर रिएजेंट, अगर रेजोनेंस आ जाए तो क्या करेंगे, वाइट लेते हैं। अगर मान लो आपके पास ये एल्कोहल है, इसमें डाल दिया आपने ल्यूकास रिएजेंट, और एक आपके पास ये एल्कोहल है, इसमें भी आपने सेम क्या करा, ल्यूकास रिएजेंट डाल दिया नीचे की तरफ। ठीक है जी, देखो ये क्या है जी, इस कार्बन से जुड़ा हुआ है और ये एक से जुड़ा हुआ है, तो ये प्राइमरी एल्कोहल है। और ये भी कौन सा है, ये कार्बन और ये कार्बन एक से जुड़ा हुआ, ये भी क्या है, प्राइमरी एल्कोहल है। अब देखो सबसे पहले ये बॉन्ड टूटेगा, यहां से टूटेगा जी, अजय टूटता है ये बॉन्ड यहां से, तो यहां पर क्या बन जाएगा, यहां पर बन जाएगा जी आपका पॉजिटिव चार्ज। यहां पर फिर से ये बॉन्ड यहां से टूटेगा, यहां से, और यहां पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आपका जनरेट हो जाएगा। तो इनमें डिफरेंस क्या है, ये रेजोनेंस करके यहां जाएगा डबल बॉन्ड, और रेजोनेंस करने के बाद पॉजिटिव चार्ज यहां, डबल बॉन्ड यहां। ये कैसा स्ट्रक्चर है, ये है जी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ये क्या कर गया है यहां पर, रेजोनेंस, और रेजोनेंस इसको स्टेबल करेगा और ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। और यहां पर क्या है, नो रेजोनेंस, किसी भी टाइप का कोई रेजोनेंस नहीं है। तो यहां पर हम लिखेंगे क्या, नो टर्बिडिटी, किसी टाइप की कोई टर्बिडिटी नहीं आएगी, या फिर 30 मिनट या उससे थोड़ा सा ज्यादा टाइम ये टर्बिडिटी लेती है। तो 30 मिनट बहुत ज्यादा मानती गई किताबें, कहती नहीं टर्बिडिटी नहीं आती, और इसमें बिल्कुल टर्बिडिटी आती है, टर्बिडिटी कुछ ही सेकंड में आ जाएगी। ये है जी टर्बिडिटी। ल्यूकास रिएजेंट आपने डाला है, तो इन दोनों में प्राइमरी अल्कोहल सेकेंडरी अल्कोहल में डिफरेंशिएट कर देंगे, या फिर ये भी प्राइमरी अल्कोहल है और ये भी प्राइमरी अल्कोहल है, इसमें मोर स्टेबल कौन सा है, वो है, क्योंकि टर्बिडिटी यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी, टर्बिडिटी यहां पर आ जाएगी। ये था जी, आपको टर्बिडिटी का ज्ञान होना चाहिए। या फिर कुछ एग्जांपल और कर लेते हैं टर्बिडिटी के। देखो जी, पहला एग्जाम्पल ये लेते हैं, यहां पर मान लो OH है पहला, दूसरा यहां पर फिर से आप ऐसा करेंगे, यहां पर OH, ये फिर से बेंजीन रिंग है, यहां पर आप इस तरीके से बना देंगे, यहां पर OH है और यहां पर डबल बॉन्ड है, ठीक है जी। और यहां पर क्या कर देंगे जी, यहां पर सिंपल कुछ ऐसा स्ट्रक्चर ले लेंगे, OH है। अगर आपसे पूछे इनमें से किसकी टर्बिडिटी आएगी, किसकी नहीं आएगी, किसकी फास्ट आएगी, किसकी स्लो आएगी, तो आप कैसे बताओगे? कुछ और ले लेते हैं एग्जांपल, यहां देख लेते हैं, यहां पर OH ले लिया आपने, ये चार, यहां पर पांच, यहां पर छह में आप देखेंगे, यहां पर OH, और कुछ आप यहां पर ऐसे देखेंगे, यहां पर OH, ठीक है जी। इसमें टर्बिडिटी देखनी है जी, कैसे कैसे आएगी, सुनना जी। टर्बिडिटी के लिए हम क्या करते हैं, देखो जी, यहां पर क्या होगा, ये H2O बाहर जाएगा, इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा, ये लो जी, इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज, ठीक है जी, ये बन गया। इसमें फिर से यहां पर इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा, ये लो जी, यहां पर बन गया जी पॉजिटिव चार्ज, ये बन गया जी, ये रिंग है। यहां पर ये बाहर जाएगा, इस कार्बन पे पॉजिटिव बन जाएगा। देखो जी, बहुत आसान चीजें हैं जी, बहुत आसान। यहां पर पॉजिटिव चार्ज और यहां पर आपको बॉन्ड दिखेंगे। यहां पर इस कार्बन पे पॉजिटिव आएगा, ये H2O बाहर जाएगा, यहां पर आपको कुछ एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार, मैंने क्या कर दिया इसमें, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार, यहाँ पर क्या जुड़ जाएगा आपका Cl नहीं, पॉजिटिव चार्ज लेके आएंगे, पॉजिटिव चार्ज ये बनेंगे। और यहां से इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। ये तो बड़ा सिंपल है, टर्सरी कार्बोकैटायन है। यहां पर फिर से यहां पर क्या आ जाएगा, सेकेंडरी। और यहां पर देखो इस कार्बन पे ये ब्रिज वाला होता है और ब्रिजिंग वाले पे कभी भी कार्बोकैटायन नहीं बनेगा। ब्रिज वाले का मतलब क्या है, आप इसे कैसे बनाओगे, ये बनता है जी कुछ इस फॉर्म में, ठीक है जी। यहां पर OH है और इसके ऊपर एक ऐसा ब्रिजिंग है जी, ये रहा जी ब्रिजिंग वाला, ठीक है जी। तो इस कार्बन पे स्ट्रेन ज्यादा है, एंगल स्ट्रेन ज्यादा है, तो ये बॉन्ड नहीं टूट सकता, यह ना पॉजिटिव चार्ज आ सकता न डबल बॉन्ड। बनता कैसे है जी, देखो जी ये बॉन्ड मैं आपको बताता हूँ। देखो दो कार्बन है जी, आपको दिख रहा होगा, एक कार्बन दूसरा कार्बन, फिर अगले दो, फिर नीचे ज्वाइन कर दो, जो ऊपर थे उनका एक ज्वाइन कर दो, ठीक है जी। फिर से यहाँ बॉन्ड, ये रहा एक कार्बन दूसरा कार्बन, तीसरा चौथा पांचवा छठा जोड़ दो, जो ऊपर वाले हैं उन पे बॉन्ड, ठीक है जी। ये बॉन्ड नहीं टूट सकता ऊपर वाले कार्बन का। ऐसे देख सकते हैं, दो कार्बन, फिर से दो कार्बन, फिर से दो कार्बन, और ऊपर वाले दो कार्बन है उनसे एक बॉन्ड ऐसे होगा, ठीक है जी। ये था मामला। अब टर्बिडिटी कहते हैं किसमें आएगी, देखो जी बेंजीन रिंग पे positive charge very very unstable, very very unstable, तो मैं लिखूंगा नो टर्बिडिटी। क्या लिखूंगा, एंटी। एंटी मतलब नो टर्बिडिटी। यहां पर टर्बिडिटी आएगी, यस बिल्कुल आएगी, इमीडिएटली टर्बिडिटी आएगी। क्यों? क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज, ये रिंग है, ये रिंग मतलब ये रिंग है जी, क्या है जी, रिंग है। रिंग का मतलब क्या है देखते हैं, इसका मतलब है जी यहाँ पर आपको ऐसे डबल बॉन्ड दिखेंगे और ये रेजोनेंस करवा देंगे इस मॉलिक्यूल को, टर्बिडिटी आ जाएगी। ये, ये तो एरोमेटिक आपको दिख रहा होगा, बिल्कुल अलग ही दिख रहा है, तो एरोमेटिक है, कैसे दिखा एरोमेटिक, दो चार छः सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है जिसमें सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन एरोमेटिक होते हैं, और ऊपर सारे के सारे सेंटर आपको दिख रहे हैं एस पी टू है, तो इसमें टर्बिडिटी बहुत फास्ट आएगी। ये देखना जी, ये बॉन्ड टूट जाएगा, ओहो ये तो बॉन्ड टूटा हुआ है, ठीक है जी। यहां पर पॉजिटिव चार्ज, और ये क्या है जी, केवल एक ही कार्बन एक कार्बन से जुड़ा है, यानी कि कौन से वाला है जी, ये प्राइमरी वाला है, और प्राइमरी वाले में टर्बिडिटी नहीं आया करती, या फिर लंबे टाइम में आते करती। नो टर्बिडिटी लिखिए आप, नो टर्बिडिटी, ठीक है जी। इसमें टर्बिडिटी इमीडिएटली आ जाएगी जी, immediate, I double M, immediate. इसमें टर्बिडिटी आएगी, यस, पाँच से दस मिनट में आ जाएगी जी टर्बिडिटी, सेकेंडरी है। इसमें, इसमें no turbidity, no turbidity stable नहीं होता। इसमें टर्बिडिटी इमीडिएट आ जाएगी जी, कैसे आ जाएगी, इमीडिएटली आ जाएगी। इसमें टर्बिडिटी आ जाएगी या रेजोनेंस द्वारा स्टेबलाइज है, इमीडिएटली आप कह सकते हैं, ठीक है जी। इसमें नो टर्बिडिटी। ये था टर्बिडिटी का कॉन्सेप्ट, आपको दिख रहा होगा, आप बड़ी आसानी से यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है जी। चलें आगे, या फिर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप आसानी से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ पर कोई समस्या नहीं है। आग, आगे चलते हैं। देखो जी, अब रिएक्शन करवाते हैं Reaction with PCl3, PCl3 के साथ रिएक्शन करवाते हैं। किसकी रिएक्शन करवा रहे हैं जी? अल्कोहल की, यानी कि सिंपल लिया आर ओ एच और यहां पर है जी आपके पास PCl3। Phosphorus atomic number 15, इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, वैकेंट डी ऑर्बिटल आप कहेंगे, और वैकेंट डी है तो क्या करेगा, इस ऑक्सीजन के लोन पेयर इस पे अटैक मारेंगे। सिंपल रिएक्शन करवाते टाइम आपको एक ही चीज देखनी है, एक के पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हो, एक के पास वैकेंट ऑर्बिटल हो, अटैक करवा दो। जिसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मतलब न्यूक्लियोफाइल है, जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है वो इलेक्ट्रोफाइल है। न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल ढूंढो, रिएक्ट करवा दो, अटैक करवा दो, खत्म। तो इसमें बनेगा क्या, देखो जी, ये है जी ऑक्सीजन, एक साइड are से जुड़ा है, एक साइड ओ से जुड़ा है, एच से जुड़ा है, आर ओ एच, और ये है जी P C L three, P, यहां पर सी एल, यहां पर सी एल, यहां पर सी एल, ठीक है जी। अब होगा क्या, होगा क्या, जैसे ही इसका, इसके पास दो लोन पेयर, एक लोन पेयर इस पे अटैक मारेगा, उसी टाइम पे उसका क्लोरीन का एक बॉन्ड टूट जाएगा। उसी स्टेप में अटैक करे और उसी में बॉन्ड टूट जाए, उसे कहते हैं कंसर्टेड मैकेनिज्म। क्या कहते हैं जी? Concerted mechanism. कंसर्टेड मैकेनिज्म यानी कि bond breaking and bond formation takes place at a time. एक ही टाइम पर अटैक कर रहा, उसी टाइम पे बॉन्ड टूट रहा है। और इसी मैकेनिज्म को हम एस एन टू भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एस एन टू। कल के क्लास में बताया था एस एन टू क्या होता है, उस स्टेप में अटैक करे, उस स्टेप में बॉन्ड ब्रेक हो। अब आगे देखते हैं क्या बनता है जी प्रोडक्ट। सुनना जी, बहुत आसान है। सबसे पहले मैं ये R O H, R O H ये लीजिए बना दिया। उसके बाद ये पी, एक सी एल यहां, एक सी एल यहां, एक सी एल तो बाहर चला गया, बाहर चला गया तो चला गया जी, और ओ और पी का बॉन्ड बन जाएगा। ठीक है जी, ये बन गया। अब कई लोग कहेंगे हमें कैसे पता लगेगा रिएक्शन होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल पता लगेगा जी, सारी ऑर्गेनिक होगी, बिल्कुल पता लगेगा। यहां पर रिएक्शन क्यों हुई? यहां पर ये जो बॉन्ड बना है ओ और पी का, ओपी बॉन्ड बहुत ज्यादा स्टेबल होता है। एक अनस्टेबल चीज को हम स्टेबिलिटी की तरफ लेके जाते हैं, स्टेबल बनाना चाहते हैं, वही क्या है, वही रिएक्शन का मैकेनिज्म है, वही एक इसकी ड्राइविंग फोर्स है। ड्राइविंग फोर्स क्या होती है, कैसे रिएक्शन होगी, कौन सा फैक्टर रिएक्ट करवाएगा, तो ड्राइविंग फोर्स है जिसकी ओपी बॉन्ड की फॉर्मेशन। ठीक है जी, जब ओपी बॉन्ड बना तो यहां पर एक सी एल माइनस बाहर गया, ये रहा जी सी एल माइनस। ठीक है जी, अब क्या लफड़ा होगा, अब ये सी एल माइनस क्या लफड़ा करेगा, देखना अब इस Cl के पास दो, देखो फास्फोरस पे अटैक नहीं कर सकता क्योंकि वहीं से आया है, क्लोरीन क्लोरीन पे अटैक नहीं कर सकता, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, ऑक्सीजन पे अटैक नहीं कर सकता, ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज है जी यहां पर, ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज है जी यहां पर, पॉजिटिव चार्ज। अच्छा ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आया कैसे, आया कैसे? बिल्कुल सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रॉन दिए किसने, ऑक्सीजन ने, पॉजिटिव चार्ज किस पे, ऑक्सीजन पे। अब या तो अटैक करे कार्बन पे, इस पे आर पे, कार्बन चेन पे, या अटैक करे हाइड्रोजन पे, तो अटैक करेगा आर पे। पहले आर पे अटैक करवाता हूं, प्रोडक्ट बनाता हूं, एच पे अटैक क्यों नहीं करेगा फिर वो बताऊंगा क्यों नहीं करेगा। देखना जी, ये इस पे अटैक करेगा और ये बॉन्ड अपने लेके वापस चला जाएगा। कार्बन और ऑक्सीजन में इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज्यादा इसकी है तो ये बाहर चला जाएगा, यानी कि इसने इस पे अटैक किया तो क्या बना, यहां से बना जी आर और सी एल। क्या बना है जी यहां से, आर और सी एल प्लस यहां पे क्या बना है जी, यहां पे अभी मत करवाओ इसको, अभी अटैक मत करवाओ इनका, एक बार के लिए इनका पूरा लफड़ा ही खत्म कर लेते हैं हम, पूरा लफड़ा क्या है जी, ये वाइट पेन, यहां पे क्या है जी, यहां पे ऑक्सीजन था, यहां पे आर था और यहां पे क्या था जी, एच, और इस पे कैसा चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज था। इस रिएक्शन को फर्दर करवाओ, इस रिएक्शन को फर्दर करवाओ, मतलब फिर से इसमें क्या डालेंगे, आर ओ एच डालेंगे, आर ओ एच। पूरा मैकेनिज्म बताऊंगा मैं आपको, इसलिए करवा रहा हूं। ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, ये फिर से अटैक मार देगा, फिर से अटैक मार देगा। ये किस पे, वैकेंट ऑर्बिटल अभी भी है, अटैक मारेगा, एक क्लोरीन और बाहर जाएगा, बनेगा क्या, बनेगा क्या, ये है जी फास्फोरस, इसके साथ आर ओ एच ये बॉन्ड बना था, इस पे पॉजिटिव चार्ज था। अब एक क्लोरीन बाहर गई है, ये है जी ओ एच आर, यानी क्या है आर ओ एच एल्कोहल, ये बॉन्ड बनेगा जी, और एक क्या है जी, क्लोरीन है, ठीक है। एक सी एल यहां इकट्ठी हुई और एक सी एल यहां इकट्ठी हुई, दो सी एल बाहर जा चुकी है आपकी, दो सी एल आपकी बाहर है, ठीक है जी। अब अगले स्टेप में फिर से, अगले स्टेप में फिर से आप डालोगे क्या, R O H, lone pair है और लोन पेयर है तो फिर से अटैक होगा फास्फोरस पे, क्योंकि फास्फोरस के तीन ही बॉन्ड बचे हैं, और फिर से यह क्लोरीन कहां चला जाएगा, बाहर चला जाएगा। क्या बनेगा, क्या बनेगा, ये रहा जी फास्फोरस, इधर ओ, यहां पर एच, यहां पर आर, यहां पर फिर से ओ, ओ पे एक आर और एक पे एच, ये एल्कोहल है रे, देखो एल्कोहल बना रहा हूं ऐसे आर ओ एच और इनके बॉन्ड बना रहा हूं, ठीक है जी। और ऑक्सीजन ने जो बॉन्ड बनाए हैं इलेक्ट्रॉन डोनेट करके करवाए हैं, यानी कि सब पे कैसा कैसा चार्ज, सारी ऑक्सीजन पे पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज रहा होगा। I think ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। मैं लास्ट में बताऊंगा जिसका पूरा मामला कि मैंने ये भी क्यों बताया है। अब इसमें अल्टीमेटली हुआ क्या है, अल्टीमेटली हुआ है फास्फोरस के पास तीन क्लोरीन थी, फास्फोरस के पास क्या थी जी, तीन क्लोरीन थी, और एक क्लोरीन की कॉस्ट पे आर ओ एच आया है, दूसरी क्लोरीन पे फिर से आर ओ एच, तीसरी क्लोरीन पे फिर से आर ओ एच, और फिर से यहां पर एक सी एल और निकली थी। यानी कि अपने पास टोटल कितनी सी एल इकट्ठी हो गई जी, टोटल तीन सी एल माइनस इकट्ठी हो चुकी है। पहली सी एल पहले अटैक में यहां से, दूसरी सी एल दूसरे अटैक में यहां से, तीसरी सी एल तीसरे अटैक में यहां से, तीन अटैक तीन सी एल बाहर। अब इनमें से सी एल अटैक करेगी जी कहां कहां, पहली सी एल अटैक करेगी इस आर पे और ये बॉन्ड इधर शिफ्ट, ठीक है जी। दूसरी सी एल अटैक करेगी इस आर पे, ये इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट, और तीसरी फिर से अटैक कर देगी इधर से और ये बॉन्ड इधर शिफ्ट, ठीक है जी। ये बात समझ में आई, सारी आर पे अटैक किया। पहली बात, कोई ये नहीं बोलेगा इतनी दूर से अटैक नहीं होगा, इतनी दूर की बात नहीं कर रहा रे, ये सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में प्रेजेंट होंगे। देखो सीएल तो अलग-अलग थी, ये तो मैंने बताई है कि तीन सीएल है, और तीन सीएल है तो अटैक कितने होंगे, तीन। अटैक तीन है तो क्या करवाएंगे, क्या करवाएंगे, क्या करवाएंगे, कमाल करवाएंगे, और क्या करवाएंगे, क्या करवाएंगे, कमाल। इसको इधर ले आते हैं, ठीक है जी। हुआ क्या है अल्टीमेटली, देखो आर और सीएल का बॉन्ड बना, बना दूं क्या, व्हाइट पहन लेते हैं, यहां पर आर और यहां पर सीएल, एक आर सी एल ये, दूसरा आर सी एल ये, तीसरा आर सी एल ये, और इसको मैं कह सकता हूं थ्री आर सी एल की फॉर्मेशन हुई है, बिल्कुल कह सकता हूं। प्लस, प्लस क्या निकला है, प्लस जो निकला है उसे बड़ा गौर से देखना, उसको अलग कलर से दिखा दें, अलग कौन सा दिखे, रेड से दिखा दें। देखो जी, ये आर तो गया तो यहां क्या बचा, पीओएच, यहां ये आर तो गया तो यहां क्या बचा, अलग कलर लेते हैं, ये, ये ले लेते हैं, ये आर तो गया, यहां क्या बचा, आर ओ एच। अब फिर से ये आर तो गया तो यहां क्या बचा, आर ओ एच, यानी कि एक फॉस्फोरस तीन ओ एच बॉन्ड प्रेजेंट है, तो मैं लिख सकता हूं H three P O three, ये फॉर्मेशन हुआ है, ये फॉर्मेशन हुआ है जी इस रिएक्शन में, होना भी चाहिए था, होना भी चाहिए था।
इसको डायरेक्ट मैं कैसे लिख सकता हूं? डायरेक्ट मैं लिखूंगा, यहां पर मैं लूंगा R O H plus react करवाऊंगा PCl3 के साथ, और मैं यहां पर क्या फॉर्मेशन करवाऊंगा, RCl plus H three P O three की फॉर्मेशन होगी, और तीन ROH लेने पड़ेंगे, तीन ये करने पड़ेंगे, और इसको क्या कर देंगे, बैलेंस कर देंगे। ठीक है, एनसीईआरटी में आपको ये गिवन होगी, ये बनाया कैसे देखते हैं। अब तीन ROH क्यों लिया, रिएक्शन में इन्वॉल्व हुआ, कहां कहां, देखो पहला ROH मैं दिखाता हूं, ब्लू कलर लेते हैं, ब्लू कलर नहीं आया अभी तक, ब्लू कलर देखो जी, पहला ROH ये रहा, ठीक है जी, दूसरा, दूसरा ROH ये रहा, तीसरा, तीसरा ROH ये रहा। इस रिएक्शन में तीन बार ROH लिया या नहीं? बिल्कुल लिया, ये इसलिए मैंने क्या लिखा, थ्री ROH। PCl कितना लिया, एक, एक ही तो चल रहा है, उसी PCl3 के क्लोरीन PCl, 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 ये P और Cl का बॉन्ड टूट रहा है, एक बार में एक टूटा, अगली बार में दूसरा टूटा, अगली बार में तीसरा बॉन्ड टूटा, फिर ये बना। ये सिंपल बात है। इसलिए RCl कितने बने, तीन, कहां कहां कहां, ये अटैक करा तीन बार, RCl, RCl और ये RCl, और क्या बना है, H3PO3। अब इस रिएक्शन के कई जुगाड़ हैं, कई जुगाड़ हैं, ये देख लो आप, जुगाड़ देखते हैं कई, कैसे कैसे जुगाड़ बिठाएंगे। यहां पर आपको पता है व्हाइट पेन लेना है, यहां पर ROH आपको पता है तीन ROH लेने हैं, तीन ROH लेने हैं, जैसा कि रिएक्शन के मैकेनिज्म में हमें पता लगा है, तीन ROH लेने हैं, और उसको रिएक्ट किसके साथ करवाया है, उसको रिएक्ट PCl3 के साथ करवाया है, P C L C L C L इसके साथ रिएक्ट करवाया है, तो क्या बनेगा, क्या बनेगा जी, कमाल बन जाएगा, कमाल बेमिसाल धमाल। कैसे, इनको जोड़ दो, क्या है, फास्फोरस एक है, ये रहा, हाइड्रोजन तीन है H3, oxygen तीन है O3 plus, उसके बाद क्या है, तीन आर तीन सी एल बचे हैं, तो लिख दो आर सी एल कितना, तीन। ये आप डायरेक्ट देख सकते हैं। क्या आपको ये जुगाड़ समझ में आया? ये देख लो जी, ये जुगाड़ आपको समझ में आया या नहीं आया? ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है जी, यहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है जी, काफी इंपॉर्टेंट चीज है ये, तो आप यहां से बिल्कुल आसानी से बता सकते हैं। चले क्या आगे चलें, बिल्कुल पीछे वाला देख लो एक बार, ये था, ठीक है जी।
आगे समझ में कोई दिक्कत है तो बताओ, कोई दिक्कत है तो बताओ। स्क्रीन पे बिल्कुल सही दिख रहा है, ठीक है, कोई सा कलर नहीं दिख रहा तो आप कमेंट कर सकते हैं। अब एक चीज और देखो, अगर मैं पूछूं जो रिएक्शन हुई है कौन सी हुई यहां पर, एस एन टू ही है, क्योंकि bond breaking bond formation takes place at a time, ठीक है जी। अगर मैं पूछ लूं कितनी बार हुई है तो क्या बोलोगे, कितनी बार हुई है तो क्या बोलोगे, क्या बोलोगे? हम बोलेंगे सिक्स टाइम्स। क्या बोलेंगे? सिक्स टाइम्स। कैसे? देखो, पहला अटैक यहां हुआ, ये करवा दिया और सीएल बाहर गया एक बार। दूसरा ये इस पे अटैक करवाया, सीएल बाहर दो बार। तीसरा अटैक यहां से करवाया, सीएल बाहर गया तीन बार, तीन सीएल बाहर गए तीन बार, यानी कि एस एन टू तीन बार यहां हुई हुई। अब, अब देखो, अब इस पे लौटते हैं, एक बार इस पे अटैक करेगा, एक बार इस पे, एक बार इस पे, तीन बार इसमें हुई, तीन बार वहां, तीन बार यहां, तो टोटल एसएन रिएक्शन, nucleophilic substitution reaction कितनी बार हुई? छह बार। ड्राइविंग फोर्स क्या है? ओपी बॉन्ड का formation, PO bond OP bond का फॉर्मेशन, ये कह सकते हैं आप, ठीक है। ये था जी आज का टोटल इस रिएक्शन का मामला, ठीक है जी। जुगाड़ आपने देख लिया कैसे। एक और बताऊं क्या इसका जुगाड़, एक बढ़िया जुगाड़ होता है जबरदस्त। देखो, आपने जो ये PCl3 लिया है, PCl3 लिया है, इसी से क्या बनाएंगे, इसी से बनाएंगे। देखो कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप ये देखो, एक क्लोरीन पे चार्ज कितना, माइनस वन, तीन क्लोरीन पे माइनस तीन और तीन फास्फोरस पे कितना, प्लस तीन। यानी कि फास्फोरस का एक ऐसा एसिड बनाओ, एक ऐसा ऑक्सो एसिड बनाओ जहां पर फास्फोरस पे चार्ज कितना आ रहा हो, प्लस थ्री। कैसा आ रहा हो, प्लस थ्री। फास्फोरस एच लगाओ तीन, ऑक्सीजन लगाओ तीन। क्यों? एक ऑक्सीजन पे चार्ज, एक हाइड्रोजन पे चार्ज कितना होता है, प्लस वन, और एक ऑक्सीजन पे कितना होता है, माइनस टू। यहां पर इसका क्या मान लो, एक्स, यहां इसका एक्स मान लोगे थ्री इंटू वन प्लस ये x plus two into minus three equal to क्या, जीरो। यहां से थ्री प्लस एक्स, यहां से माइनस सिक्स, यहां से क्या, जीरो। माइनस तीन प्लस तीन, माइनस तीन, और उस साइड जाने के बाद एक्स की वैल्यू क्या आई, प्लस थ्री। यानी कि इस फास्फोरस पे कैसा चार्ज है, प्लस थ्री। इस फास्फोरस पे प्लस थ्री चार्ज है। आफ्टर रिएक्शन आप फास्फोरस चेक करेंगे, उस पे प्लस थ्री चार्ज होना चाहिए, और प्लस थ्री चार्ज तब आएगा तब तीन क्या रहे होंगे, ऑक्सीजन, तीन क्या रहे होंगे, हाइड्रोजन। जब हमें पता है हाइड्रोजन ऑक्सीजन तीन बार आए हैं, और हाइड्रोजन ऑक्सीजन कहां से आए हैं, एल्कोहल से, तो आर कितना लेना पड़ेगा, तीन। अगर तीन ये लिया है, एक OH की कॉस्ट पे एक क्लोरीन जुड़ता है। क्या जुड़ता है जी, देखो एक OH हटेगा, एक क्लोरीन जुड़ेगा, तो क्लोरीन कितने हैं, तीन, तो OH भी कितने लेके आने पड़ेंगे, तीन। आर सी एल कहने का मतलब कितने बनेंगे, तीन। आप डायरेक्ट यहां से देख सकते हैं।
मैकेनिज्म कौन सा हुआ? ये हुआ जी कौन सा? एस एन टू। और एस एन टू की खास बात क्या थी? खास बात क्या थी? एस एन टू रिएक्शन होता है, एस एन टू रिएक्शन है, S N two reaction mechanism है। कितनी बार हुआ? छह बार हुआ, ठीक है जी। कंसर्टेड मैकेनिज्म है, एस एन टू है। ड्राइविंग फोर्स क्या है? ड्राइविंग फोर्स, ड्राइविंग फोर्स है formation of OP bond, OP bond का बनना, ठीक है। अच्छा, कॉन्फ़िगरेशन इन्वर्ट होती है एस एन टू में, तो क्या लिखोगे? Inversion of configuration, inversion of configuration होगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब अभी बता देता हूं। आपके पास है जी, मान लो ये कंपाउंड, ठीक है, और यहां पर आपके पास डैश पे है जी ओ एच, आपने इसमें डाल दिया पी सी एल थ्री, ये किस पे है? डैश पे, मतलब आपसे दूर। बॉन्ड बनने के बाद कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी? इन्वर्ट, पलट जाएगी, अब सॉलिड पे आ जाएगा, मतलब आपकी तरफ आ जाएगा ये, और क्या लग जाएगा यहां पर? सी एल लग जाएगा जी यहां पर, ठीक है। एल्कोहल से Haloalkane बनेगा, ठीक है जी। या फिर आप कह सकते हैं आपके पास ये है, ठीक है जी, ये बेंजीन है, आपने क्या डाला है? आपने पी सी एल थ्री डाला है, तो क्या बन जाएगा? ये मामला बन जाएगा। यहाँ, यहाँ ओ एच डालो और यहाँ सी एल डालो, ठीक है जी। कुछ नहीं दे रखा है, एज बनाएंगे, डैश पे तो वेज पे, वेज पे तो डैश पे, पलट देंगे मामला, ठीक है जी। ये मामला I think आपको समझ में आया होगा। ये देखें एक बार आप, इसमें कोई दिक्कत समस्या है तो आपको कोई नजर आ रही है तो आप तुरंत कमेंट करें, मैं आप कमेंट की वेट कर रहा हूं, ठीक है जी। ओके, आया समझ में। अब देखो, अब चलते हैं आगे की तरफ। अब रिएक्शन विद PCl5, PCl5 के साथ रिएक्शन कैसे करेंगे? पहले मैं रिएक्शन करवाऊंगा मैकेनिज्म के साथ, फिर इनके तरीके बताऊंगा, और लास्ट में ओवरऑल तरीका इनका एक ही बता दूंगा, वो टेंशन नहीं डालो। यानी कि यहां पर फिर से आपने अल्कोहल दे मारा है, और यहां पर एक बात गौर करने वाली है, क्या? जो PCl5 है वो ऐसे एग्जिस्ट नहीं करता। सॉलिड स्टेट में हम देखते हैं, सॉलिड स्टेट मतलब सॉलिड स्टेट चैप्टर नहीं, main group element P block में जब पढ़ते हैं, फर्स्ट फोर्स पंद्रह ग्रुप नंबर का है, ग्रुप नंबर पंद्रह में हम पढ़ते हैं तो हम पाते हैं ये ऐसे एग्जिस्ट करता है, पी सी एल फोर इस पे plus charge, P C L six, P C L six और इस पे कैसा चार्ज, माइनस। सॉलिड फॉर्म में ऐसे मिलता है, ये कैसे मिलता है? ये है इसकी सॉलिड फॉर्म, किसकी? पी सी एल फाइव की।
तो सबसे पहले हम लेंगे P C L C L C L C L और इस पे कैसा चार्ज, प्लस चार्ज। ये पी सी एल फोर लिया है हमने, इतना इतना शुरू में, वो छोड़ दिया। फिर से इस पे लोन पेयर है और लोन पेयर है तो फास्फोरस पे अटैक मारेंगे, और जैसे ही अटैक मारेंगे तो क्या लफड़ा होगा देखना जी। आर ओ एच फास्फोरस है, पहला क्लोरीन, दूसरा क्लोरीन, तीसरा क्लोरीन, चौथा क्लोरीन, ये बॉन्ड बनेगा, इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब मुझे इतना बताओ, अब मुझे इतना बताओ, इस केस में क्लोरीन बाहर नहीं गया, क्यों नहीं गया? देखो देखो, इसमें जैसे ही अटैक मारा वैसे ही क्लोरीन बाहर गया, और देखो अटैक मारा क्लोरीन बाहर, और इसमें अटैक मारते ही क्लोरीन बाहर नहीं जाता। आप तुरंत कमेंट करके बताओ ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है, बाहर क्यों नहीं गया, बाहर क्यों नहीं गया? आप ये चीज बताएंगे, बाहर क्यों नहीं जाएगा जी? नहीं बता पा रहे, कोई बात नहीं, कोई समस्या नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, it happens बेटा जी, ऐसा होता है, ठीक है। मैं बताऊंगा, बताऊंगा, बताऊंगा। रिएक्शन देखो एक बार, रिएक्शन देखो। वैसे आपको पता लगना चाहिए था, जैसे फॉर्मेशन हम पढ़ाते हैं P H five plus exist नहीं करता, P C L five exist करता है, एक ये चीज। दूसरी चीज, यहां पर तीन बॉन्ड है, तीन बॉन्ड है तो ऑर्बिटल कौन सा यूज हुआ, केवल फास्फोरस, केवल पी ऑर्बिटल, और फास्फोरस का पी ऑर्बिटल। अगर डी यूज करूं, थ्री डी यूज करूं तो बॉन्ड कितने बनने चाहिए, पांच। वो मामला है, बताता हूं कैसे एक्सप्लेन करते हैं। इसके बाद देखो, देखो इसके पास है जी लोन पेयर, ठीक है जी, और ये लोन पेयर क्या करेंगे, ये लोन पेयर कुछ ना कुछ लफड़ा करना चाहेंगे, ठीक है। एक लफड़ा तो यहां कर लिया, दूसरा लफड़ा एक लोन पेयर यहां बचा है, क्योंकि ऑक्सीजन में कितने लोन पेयर थे, दो। ये lone pair as it is क्या अगला बॉन्ड बना पाएंगे? जवाब है नहीं बना पाएंगे, क्योंकि एक ही लोन पेयर यूज होता है। हम एमओटी में पढ़ते हैं, एक की एनर्जी ज्यादा है और एक लोन पेयर की एनर्जी कम है, तो ज्यादा एनर्जी वाला अनस्टेबल वो रिएक्ट करेगा, लोअर एनर्जी वाला तो पहले स्टेबल वो रिएक्ट नहीं करेगा। अब होगा क्या मामला, होगा क्या, कौन सा कलर है, हाँ देखो ये जो पी सी एल सिक्स है ये सोर्स है किसका, सी एल माइनस का, यहां से आ जाएगी सी एल माइनस, ठीक है, यहां से सी एल माइनस आएगी, इस पे अटैक करेगी, हाइड्रोजन पे अटैक नहीं करेगी। एक तो ये मामला बताना रह गया, हाइड्रोजन पे अटैक क्यों नहीं करती, पिछले वाले में भी रह गया था, इसमें भी, ठीक है, इसमें अभी कर देंगे। ये जैसे ही इस पे अटैक करेगी, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट का मतलब देखो जी क्या है, ये बॉन्ड बन जाएगा कौन सा, ये बॉन्ड बन जाएगा कौन सा, कौन सा बॉन्ड बन जाएगा, आर और सी एल का। ये बॉन्ड बना दिया जी मैंने, किसका, आर और सी एल का। यहां क्या बचा, फास्फोरस है, ये रहा फास्फोरस, क्लोरीन, एक दो तीन चार, दो तीन चार, क्या आपको दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है, आगे खड़ा हूं क्या, अब दिख रहा है क्या? दोबारा बना दूं, कैसे बनाया है, कैसे बनाया है, कैसे बनाया है। ये फास्फोरस है और इसके पास एक दो तीन चार, चार क्लोरीन है। तो मैं बनाता हूं फास्फोरस, पहली क्लोरीन, दूसरी क्लोरीन, तीसरी क्लोरीन, चौथी क्लोरीन, चार क्लोरीन बना दिए। अब ये आर बाहर गया, यहां क्या बचा है, ओ और एच, यहां ओ और यहां पर क्या एच, ठीक है। इसका पॉजिटिव चार्ज खत्म, इलेक्ट्रॉन वापस आ चुके हैं। इलेक्ट्रॉन वापस आते ही फिर से क्या हो गया, फिर से लोन पेयर हो गया, और ये लोन पेयर इस पे अटैक मारेगा, डबल बॉन्ड बनाना चाहेगा, और डबल बॉन्ड इसका बहुत ज्यादा स्टेबल होता है, बहुत ज्यादा स्टेबल होता है। तो डबल बॉन्ड जैसे बनाएगा तो इसके एक दो तीन चार पांच बॉन्ड पहले बने हुए थे, यहां से, यहां से देखना लफड़ा क्या होगा, जैसे ये इसको डोनेट करेगा इस पे पॉजिटिव चार्ज आना शुरू हो जाएगा और एक ये बाहर चला जाएगा, यहां से क्लोरीन और यहां से अगले स्टेप में क्या, हाइड्रोजन, यानी कि यहां से बाहर निकल जाएगा आपका एच सी एल। क्या निकल जाएगा, दिख रहा है क्या आपको? आगे तो नहीं खड़ा मैं, यहां से बाहर निकल जाएगा आपका एच सी एल, एक क्लोरीन यहां से, हाइड्रोजन यहां से, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज आएगा, हाइड्रोजन बाहर, प्लस इधर क्या बचा, पी, ये रहा फास्फोरस, तीन क्लोरीन बची, पहली, दूसरी, तीसरी, और एक क्या, ये डबल बॉन्ड बन जाएगा किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ। ये बन जाएगा आपका मामला, ये मामला बना है यहां से। क्या आपको ये चीज समझ में आई है? यानी कि इस रिएक्शन में, ओवरऑल रिएक्शन में बना क्या है, देखो सबसे पहले बना है आरसीएल, ये लिख लिया आरसीएल प्लस, उसके बाद क्या बना है एचसीएल प्लस, उसके बाद क्या बना है POCl3, इकट्ठा लिख सकता हूं, ये प्रोडक्ट बना है। यानी कि, यानी कि, यानी कि देखो बना क्या होगा। ये थी जी अपने पास कोई रिएक्शन, क्या रिएक्शन थी अपने पास था आरओएच, उसमें डाल दिया PCl5, क्या बना है यहां बना है आरसीएल बना है कितना, एक प्लस एक क्या बना है एचसीएल बना है एक प्लस यहां बना है POCl3 बना है एक, ठीक है। एक तो ये मामला। अब इसी का जुगाड़ कैसे बिठाते हैं, what is the jugaad, what is the jugaad, how बिठाएंगे, जुगाड़ कैसे बिठाएंगे। ओहो जुगाड़ कैसे बिठाएंगे, जुगाड़ देखो कैसे बिठाएंगे, ऐसे बिठाएंगे दोस्तों, ऐसे बिठाएंगे। जुगाड़ कैसे बिठाएंगे देखो, आप इसमें क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे आप आर ओ एच, ये है आपके पास एल्कोहल। उसके बाद P C L five, P C L C L, ऐसे मत लिखो ना, मत लिखो ना ऐसे, आपको दिख रहा है, आगे तो नहीं खड़ा हुआ, दिख रहा है, P C L C L C L. अब मामला क्या है, एक क्लोरीन लो इसके पीछे घुसेड़ दो, एक क्लोरीन लो इसके पीछे घुसेड़ दो, और यहां पर इनको जोड़ दो। क्या बना, यहां से आर सी एल बना प्लस यहां से P O C L three बना प्लस यहां से क्या बना, एच सी एल बना। क्या बना जी, यहां से एच सी एल। ठीक है जी, ये जुगाड़ था आपका। या फिर इसको ऐसे कई तोड़ भी देते हैं लोग, कैसे तोड़ते हैं देखो, R O H C L P C L three और यहाँ पर सी एल, तोड़ के दिखा दो इनको, ऐसे तोड़ दो, बात तो वही है, ऐसे तोड़ दो। क्या बना यहाँ से, आर सी एल प्लस क्या बना, P O C L three plus क्या बना, एच सी एल बना, ये बना। ठीक है, अब आपका एक सवाल था, एक सवाल था, हाइड्रोजन पे अटैक क्यों नहीं मार रहा ये दुष्ट, हाइड्रोजन पे अटैक क्यों नहीं मार रहा? आओ उसी अटैक की चर्चा करते हैं। देखो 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 देखो, अगर मान लो अलग ही कलर का पेन लेना पड़ेगा, अलग ही कलर कौन सा, ये नहीं लिया क्या, दिख रहा है क्या ये कलर, रेड ले लो चलो। अगर क्लोरीन इस पे अटैक मारता, अगर मारता तो यहां से एच सी एल बनता, क्या बनता, एच सी एल। और ये H C L liquid form में होता, कैसी फॉर्म में होता, लिक्विड। यानी कि एच सी एल जब लिक्विड फॉर्म में होता है, यानी कि एक्वस लिखोगे, फिर से क्या करेगा, H plus और सी एल माइनस में टूट जाएगा फिर से, और फिर से टूटेगा, फिर से बनेगा, यानी कि इसमें क्या डेवलप हो जाएगा, रिवर्सिबल नेचर। कैसा नेचर, रिवर्सिबल। रिवर्सिबल नेचर को क्या कहते हो, इक्विलिब्रियम। यानी कि यहां इक्विलिब्रियम डेवलप होगा, ये Cl जाएगा और फिर से ये लोन पेयर फ्री होंगे और ये लोन पेयर फिर से अटैक मारेंगे किस पे, हाइड्रोजन पे, और फिर से Cl माइनस बनेगा। और ये जो Cl माइनस बनेगा अब की बार हाइड्रोजन पे नहीं, अब की बार किस पे अटैक मारेगा, आर पे, कार्बन चेन पे। रिवर्सिबल नेचर आ जाता है। क्यों आ जाता है? ये जो HCl बनता है ये लिक्विड फॉर्म में बनता है, लिक्विड फॉर्म में बनता है, एक्वस बन जाता है, इसलिए अटैक नहीं कर पा रहा, इसलिए अटैक नहीं कर पा रहा। और सेम सिचुएशन है यहां पर दोस्तों, ओ हो हो, सेम सिचुएशन यहां पर है। यहां पर ये, ये जो क्लोरीन है ये इस हाइड्रोजन पे अटैक क्यों नहीं मार रहा, क्यों नहीं मार रहा? क्योंकि यहां से क्या बन जाएगा, यहां बनेगा HCl, और HCl कैसे बनेगा, लिक्विड फॉर्म में। और लिक्विड फॉर्म में HCl का मतलब है HCl एक्वस, एक्वस में जाते ही ये टूट जाएगा किसमें, H प्लस और Cl माइनस में। फिर से रिवर्सिबल नेचर आएगा, ये लोन पेयर फ्री होगा, देखो लोन पेयर फ्री होगा ये ऐसे, और लोन पेयर फ्री होते ही फिर से अटैक मारेगा किस पे, H प्लस पे। और ये जो क्लोरीन है अब की बार H पे नहीं, किस पे अटैक मारेगा, Cl पे। एक स्टेप में नहीं तो अगले स्टेप में मार देगा, अटैक तो इसे मारना ही होगा। इसीलिए यहां पर अटैक की पॉसिबिलिटी बनती नहीं है, केवल क्या बचा अपने पास, आर, अटैक ही तो करवाना है। देखो क्लोरीन क्लोरीन पर अटैक कैसे करेगा, नेगेटिव नेगेटिव चार्ज दोनों। क्लोरीन देखो लोन पेयर तो है इसके पास अभी भी, बॉन्ड बनने के बाद भी तीन तीन लोन पेयर हैं, और इन पे अटैक नहीं मार पाएगा, और अटैक नहीं मार पाएगा तो ये तो गई मामला। इसके चार बॉन्ड पहले ही बने हुए हैं, ये अटैक मारेगा नहीं। और इसी क्लोरीन के तो बॉन्ड टूट रहे हैं, क्योंकि P और Cl का बॉन्ड वैसे भी वीक होता है in comparison to OP bond. OP bond बनता है वही तो इसकी ड्राइविंग फोर्स है। अब आगे ये R और ये OH, ये बॉन्ड वीक है, थोड़ा सा वीक बॉन्ड क्यों है? देखो आर मतलब क्या है, आर मतलब क्या है, कार्बन और ऑक्सीजन। इसकी ई एन वैल्यू 3.5, इसकी 2.5, इनमें ई एन डिफरेंस ज्यादा, यानी कि partial positive partial negative, bond टूट जाएगा। इस पे कैसा चार्ज, प्लस, और ऑक्सीजन पे कैसा, माइनस चार्ज। ठीक है, ई एन डिफरेंस ज्यादा होने की वजह से इस बॉन्ड में पोलैरिटी ज्यादा आ जाती है, ज्यादा पोलर बॉन्ड हो जाता है, इसलिए बॉन्ड टूट जाता है। अब कमेंट करें आप, अब बताएं, अब किसी को कोई समस्या है क्या, अब किसी को कोई समस्या है क्या? ठीक है जी, ठीक है, ये बात थी। अच्छा, इसमें रीअरेंजमेंट करवाओगे क्या? जैसे उसमें, जैसे HCl डाला था हमने सबसे पहले रीअरेंज करवाया था, इसमें no rearrangement, white, no rearrangement, इसमें रीअरेंजमेंट नहीं करवाओगे आप, नो रीअरेंजमेंट, किसी भी तरह का कोई रीअरेंजमेंट नहीं होगा, जो प्रोडक्ट बनेगा वही फाइनल होगा। ठीक है, अब आगे ये PCl5 था, PBr5 लिख सकते हो क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं। प्रोडक्ट बनाओगे क्या? बिल्कुल बना सकते हैं। जैसे मान लिया कोई भी एग्जांपल ले लो, हमने एग्जांपल ले लिया ये, यहां पर है OH, यहां पर है जी क्या, PCl5, क्या बन जाएगा? सेम ऐसे ही ऐसे ही बनेगा और इस पे क्या लग जाएगा, क्लोरीन। बाकी प्रोडक्ट हमें मतलब ही नहीं है। अगर इसी में पी बी आर फाइव डाल दूं, बी आर फाइव एग्जिस्ट करता है रे, यहां पर देखो ऐसे और यहां पर बी आर. एग्जिस्टेंस और नॉन एग्जिस्टेंस में ये भी पढ़ाऊंगा आपको, ये दिखा होगा आपको। कोई और समस्या, कोई और समस्या? कितने एग्जाम्पल कर लो, कितने ही, खूब पेट भर भर के कुछ भी लिखो। ये लिख दिया, ये लिख दिया, यहां पे ओ एच क्या डाल दिया, पी सी एल फाइव डाल दिया, फाइव डाल दिया। ये रिंग बनाओ, एक कार्बन लगाओ और यहां पर बी सी एल लगा दो, ये प्रोडक्ट बन जाएगा। ठीक है, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा। आपका एक सवाल और था, याद करो कौन सा सवाल था, मैं याद दिलाता हूं पहले। जो एक में है वो सी एल का बॉन्ड टूटता है, शुरू में सी एल का बॉन्ड टूट जाता है। टन टन। देखो इसमें जैसे अटैक मारेगा सीएल का बॉन्ड, केवल तीन बॉन्ड बने सीएल के, फिर भी बॉन्ड टूट रहा है। और इसमें अगले में देखो, इसमें कितने बॉन्ड बने हुए हैं, चार बॉन्ड बने हैं यहां पर, और पांच, पांचवा बॉन्ड बनेगा, इसमें पांच बॉन्ड बने हैं पहले ही। देखो P C L five, P C L four, और पांचवा बॉन्ड जब इसमें बनेगा फिर भी नहीं टूटता, उसमें चौथा बॉन्ड बनते टूटता है। What is the reason? Reason is very simple, reason is very simple. Phosphorus है, एटॉमिक नंबर है जी फिफ्टीन, पंद्रह है, one S two, two S two, two P six, three S two, three S two के बाद क्या आता है रे, थ्री पी थ्री, और थ्री डी क्या, जीरो। मैं केवल आउटर ऑर्बिटल आपको बना के दिखाता हूं, केवल बाहर वाले, केवल बाहर वाले ऑर्बिटल में आपको बनाता हूं। ये देखो एस में कितने इलेक्ट्रॉन हैं जी, दो हैं, और ये रहा जी थ्री एस, ये रहा जी थ्री पी, तीन ऑर्बिटल हैं, इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तीन, और थ्री डी है जी यहां पर जिसमें कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। अब जैसे ही क्लोरीन आ रही है, कौन आ रही है, क्लोरीन, क्लोरीन उसका एक इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन उसका एक इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन उसका एक इलेक्ट्रॉन। एक बार इस थ्री पी को यहां से हटाओ, ये जो बॉन्ड बना रहे हैं, ये बॉन्ड कैसे बना रही हैं, एक इलेक्ट्रॉन इसका, एक इलेक्ट्रॉन इसका, दोनों ऑर्बिटल ऑक्यूपाई हो जाएंगे, ये क्या बन जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा। इसका क्लोरीन के कौन से में इलेक्ट्रॉन से डोनेशन हो रहा, पी से, और इसका भी कौन सा पी, इसका कौन सा पी है, थ्री पी, और इसका कौन सा है, थ्री पी। अच्छा थ्री पी है कैसे पता लगा, अरे क्लोरीन है रे, One S two, two S two, two P six, three S two, three P कितना जी, थ्री पी पांच, थ्री पी कितना पांच, डी तो जीरो है और एटॉमिक नंबर सेवनटीन है यार, दो चार और छह दस और दो बारह और पांच सत्रह। ये बना दूं क्या, पी ऑर्बिटल मैंने बनाया है, पी ऑर्बिटल में दो दो चार एक इलेक्ट्रॉन किसमें, थ्री पी, यानी बाहर ऑर्बिटल कौन सा थ्री पी और इसमें ऑर्बिटल कौन सा थ्री पी, यानी कि पीपी की ओवरलैपिंग किसकी, थ्री पी थ्री पी की। हालांकि मिक्सिंग करे ना करे वो मिक्सिंग का जिक्र नहीं कर रहा मैं, ठीक है। इसका पी इसका पी बॉन्ड बना देगा। अब, अब सुनो, ये पी वाले तो ठीक हैं, जब एक इलेक्ट्रॉन में यहां जंप कराऊंगा तभी तो बॉन्ड नंबर चार बनेगा, और बॉन्ड नंबर चार के लिए जंप करवाना पड़ेगा, और जंप करवाने के लिए एनर्जी देनी पड़ेगी। कितनी देनी पड़ेगी एनर्जी? इसका मतलब वो बॉन्ड बना रहा हूं जब मैं, तीन बॉन्ड बने हुए हैं, एक बॉन्ड बनता है टूटता है, कौन सा, कौन सा, अभी देखो, अभी देखो कौन सा, इसमें इसके तीन बॉन्ड बने हुए हैं क्लोरीन के साथ तीन, इसका थ्री पी, इसका भी कौन सा थ्री पी। पसीने, लाइक कमेंट शेयर करते हैं, देखो इतने पसीने में तर तर हो जाता हूं मैं, देखो आप लोगों के लिए मेहनत है, लाइक कमेंट और पक्का बताएं आपको समझ में आएगा नहीं, कसम आपको उसी की मैं बता रहा हूं। देखो थ्री पी और three P, three P three P bond बनेगा, और जब three P three P bond बन रहा है, क्या डी ऑर्बिटल यूज हो रहा है क्या? नहीं हो रहा, और डी ऑर्बिटल यूज नहीं हो रहा तो ये क्या करेगा, उसी पे अटैक मारेगा, उसी टाइम पे बॉन्ड बन जाएगा। अभी फास्फोरस के कितने बॉन्ड बने, तीन, देखो ये तो टूट जाएगा, एक दो तीन, तीन ही बॉन्ड बनेंगे। और जब फास्फोरस के चार बॉन्ड बने हैं, क्या है, जब फास्फोरस के चार बॉन्ड बने हैं, देखो पीसीएल फोर है, जब चार बॉन्ड बने हैं पांचवा बॉन्ड बन जाएगा, एक दो तीन चार, पांचवा बन जाएगा, पांचवा बन जाएगा तो अटैक पांचवा बनते ही क्या होगा, कुछ नहीं होगा। पांचवा बनते ही पांचवा कैसे बना होगा, कैसे बना होगा, कैसे ओ सजना, कैसे ओ सजना, कैसे, ये पी रहा होगा, इसके इलेक्ट्रॉन, ये पी है जी, एस था, और ये क्या रहा होगा, डी रहा होगा, डी में पांच, इसमें तीन इलेक्ट्रॉन, इसका एक इलेक्ट्रॉन जंप करके यहां चला जाएगा, और जंप करके यहां चला जाएगा एक इलेक्ट्रॉन, और पी में भी कितने इलेक्ट्रॉन, आहा, पी में भी एक एक इलेक्ट्रॉन, और इस डी में भी पूरा बड़ा ऑर्बिटल है डी, उसमें भी कितने इलेक्ट्रॉन, एक। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने, अनपेयर्ड, चार बॉन्ड नहीं बन सकते, चार नहीं बन सकते, पांचवा बना सकते हो। क्यों, इसमें तो वैकेंट ऑर्बिटल है नहीं, डी, डी तो बाहर है ना, बाहर है, एनर्जी गैप तो देखो, ये थ्री एस, ये थ्री एस, फिर three P three D, gap ज्यादा है। और इसमें, इसमें, इसमें अगर इलेक्ट्रॉन दे दिया, इलेक्ट्रॉन दिया मतलब गैप कम हुआ होगा, गैप कम हुआ होगा, और गैप कम हुआ तो इलेक्ट्रॉन इजीली क्या कर जाएगा, जंप कर जाएगा। चार तो बना, बना ही नहीं सकता, चार बनाया है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन जंप करवाया है, और इलेक्ट्रॉन जंप करवाया तो क्या हुआ है, इलेक्ट्रॉन जंप करवाया तो पास पास आए हैं, पांचवा बॉन्ड बनाना इसके लिए क्या होता है, पॉसिबल होता है, बिल्कुल पॉसिबल हो सकता है।
इसलिए, इसलिए दुष्टों, इसलिए दुष्टों, इसलिए इसमें पांच बॉन्ड बना देता है और ये बॉन्ड नहीं टूटता। कि देखो उसमें क्या था, अटैक मारेगा तभी बाहर जाएगा, ठीक है। अगर दिमाग लगाया हो, किसी ने सोचा होगा कि अटैक मार के बाहर नहीं जा रहा है, बाहर नहीं जा रहा है, और कमेंट करो, और कमेंट करो, और कमेंट करो, और करो, और, ठीक है, ठीक ठीक है, और कमेंट कर लो, मर लो। अगर मैं देखो ये तो मेरे पास क्या था, आर ओ एच था, इसमें अटैक करवाया मैंने क्या, देखो सिंपलेस्ट तरीका मैं आपको बताता हूं, आर ओ एच, इसमें डाला पी सी एल फाइव, और टुच्चा तरीका हमने क्या अपनाया था, पी सी एल थ्री, एक सी एल यहां, एक सी एल यहां, एक सी एल इसके गो दो, एक सी एल इसके गो दो, क्या बन जाएगा R C L P O C L three, और ये क्या बन जाएगा एच सी एल। ये बना था। अब की बार, अब की बार तेताऊ की सरकार, अब की बार तेताऊ, ठीक है। अब की बार हमने क्या ले लिया, आर ओ आर इथर। अब की बार मैं पी सी एल फाइव डालूं तो क्या बनेगा, what happen when P C L five is डालिंग, what happen when P C L, कुछ नहीं रे, ये C L, P C L three और यहां पर क्या सी एल, इसको फिर से इसको डालो इसके पास, इसको इसके पास, ये अलग हो जाएगा। ये क्या बना, ये बना आर सी एल प्लस, ये क्या बना P O C L three plus, ये क्या बना आर डैश सी एल। खत्म। इज देयर एनी समस्या, इज देयर एनी दिक्कत, इज देयर एनी समस्या? समझ में आ रहा होगा। आगे अगर मैं कुछ ऐसा करूं, कुछ ऐसा करूं, कमाल, ये हो जाए O R P C L five डालूं, प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रोडक्ट बताएं क्या बनेगा, इसमें बताएं, इसमें कमेंट करके बताएं क्या बनेगा, इसमें कमेंट कर दे रहे क्या बन जाएगा, मैं मान जाऊंगा आपको, इसमें कमेंट कर दें, इसमें नहीं नहीं, लड़ो मरो कमेंट में, लड़ो मरो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आर सी एल बनेगा जी, अच्छा आर सी एल तो बन जाएगा, और क्या बनेगा? अरे दोस्तों, अरे दोस्तों, अरे दोस्तों, सिंपल सी बात बताई थी अभी, इसको ऐसे लिख लो, R C double bond O O R लिखा। पी सी एल फाइव को ऐसे लिखो, कैसे, पी सी एल थ्री, यहाँ पर सी एल, यहाँ पर क्या सी एल, ऐसा मिलते ही, ऐसा मिलते ही एक सी एल इधर डालो, एक सी एल इस कार्बन के डालना पड़ेगा अब के बार, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें क्या चाहिए, एक तो क्या चाहिए, P O C L three चाहिए ना, तो यहां से क्या बन जाएगा देखना, एक तो आर सी एल बन गया यहां से, बिल्कुल बन गया, इधर से P O C L three बन गया, इधर से प्लस इधर क्या बना है R C double bond O C L.
एक ये बन जाएगा आर सी डब्ल्यू। अगर ऐसा है दुष्टो, अगर ऐसा है बेटा जी, ऐसा है तो आप R C double bond O इसकी जगह एच लगाऊं और इसमें पी सी एल फाइव डालूं, क्या डालूं, पी सी एल फाइव। अब बता दो क्या बन जाएगा, अब बताओ, अब मैं मान जाऊंगा, अब बता दिया तो आपने। अब बड़ा सिंपल बनेगा। चलो अब उत्तर बता देता हूँ। ये दो हटेगी, आर सी एच, एक सी एल यहाँ, एक सी एल यहाँ, एक क्या बन जाएगा वही P O C L three. ये बनेगा कैसे, ठीक है, क्या बन जाएगा, बनेगा कैसे, मैकेनिज्म बनेगा कैसे, मैकेनिज्म बताए, मैकेनिज्म, मैकेनिज्म बताए, इसका मैकेनिज्म बनने का तरीका, बनने का क्या तरीका होगा, बनने का तरीका क्या होगा बताओ, क्या तरीका होगा बनने का, क्या तरीका होगा बोलो। टन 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 टन, बोलो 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 बोलो, मैं ही बताता हूं आपको कौन सी रिएक्शन थी, आर ओ एच। देखो जी मैकेनिज्म क्या होगा, R C double bond O, यहां पर क्या होगा H, P C L five present है। As you know very well, as you know दोस्तों, एज यू नो, ये P C L four plus P C L six minus इसकी फॉर्म में होगा। तो अटैक सबसे पहले पी सी एल फोर पे होगा, पी सी एल फोर पे अटैक करवाएंगे, किसका, किसका, इस ऑक्सीजन के लोन पेयर का करवा देंगे, करवा देंगे। क्या बन जाएगा, R C double bond O P C L four, P C L four, यहाँ पर एच, इस पे कैसा चार्ज, पॉजिटिव। ये तो समझ में आया, एक अटैक है ये। दूसरा ये सोर्स है किसका, ये सोर्स है सी एल माइनस का, ये सी एल माइनस देगा और अब की बार सी एल माइनस कहाँ अटैक करेगा, जहां पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है, ऑक्सीजन पे नहीं, इस पे अटैक मारूंगा तो ये बॉन्ड अपने आप खुल जाएगा ऊपर की तरफ। हायर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है भाई ऑक्सीजन, नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज तो स्टेबल ही नहीं, तो क्या बन जाएगा, R C O P C L four, इधर एच और इधर क्या सी एल। अब आगे क्या होगा, आगे क्या होगा रे कालिया, आगे बड़ा सिंपल मामला है, उसको खोलो बॉन्ड को, पता लग जाएगा आपको क्या होगा, पता लग जाएगा बॉन्ड खोलते ही। देखो आर सी एच, ये रहा एच और ये क्या रहा सी एल, Oxygen P C L C L C L, यहां पर क्या है, सी एल। अब देखो इस ऑक्सीजन पे क्या रहे होंगे, इस ऑक्सीजन पे पक्का लोन पेयर रहे होंगे, और ये लोन पेयर क्या करेंगे, फिर से डबल बॉन्ड बनाना चाहेंगे फास्फोरस के साथ, और फिर से क्लोरीन अच्छा लिविंग ग्रुप है बताया था। अगर कोई न्यूट्रल ग्रुप है, न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, वो अच्छा लिविंग ग्रुप है, उस अगर वो नहीं है उसके अलावा कौन अच्छा लिविंग ग्रुप है, क्लोरीन। और ये क्लोरीन जैसे ही निकलेगा सी एल माइनस की फॉर्म में, जैसे ही निकलेगा वैसे ही अटैक बिठा देगा, वैसे ही अटैक बिठा देगा। फिर देखो क्या होगा, देखो आगे देखो सबसे पहले लिखूंगा आर, ये रहा, उसके बाद सिंगल बॉन्ड कार्बन ये रहा, नीचे हाइड्रोजन, इधर क्या हाइड्रोजन, ऊपर क्या ऑक्सीजन, और देखो यहां डबल बॉन्ड बन रहा होगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट किए पक्का डबल बॉन्ड, अरे यार डबल बॉन्ड बन रहा होगा किसका, ऑक्सीजन का और फास्फोरस का। और कितनी क्लोरीन है आज इसके पास, आज इसके पास तीन है, चौथी जा चुकी है, चौथी छोड़ के इसको जा चुकी है, और उसका अटैक इस पे पॉसिबल हो रहा है। इस ऑक्सीजन पे फिर से कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, और एक क्लोरीन है जो इस पे, जो इसकी तरफ बढ़ता चला आ रहा है, जो इसकी तरफ बढ़ता चला आ रहा है, क्या हो जाएगा, अब की बार ये बॉन्ड टूट ही जाएगा। ये बॉन्ड टूट गया और टूटते ही ये मॉलिक्यूल क्या बन गया, ये मॉलिक्यूल पी ओ सी एल कितनी है, three, P O C L three बन गया। और ये क्या बन गया, ये बन गया आर सी, यहाँ पर एच, यहाँ पर एक सी एल थी, एक और आई, ये बन चुका है। और इसे जेमिनल बोलते हैं, आपको पता होगा जेमिनल। ये जेमिनल क्या होता है, देखो अगर कोई कार्बन है किसी से जुड़ा हुआ है, इसके मतलब एक हाइड्रोजन है, एक क्लोरीन, दो क्लोरीन, अगर दो क्लोरीन एक ही कार्बन पर हो उसे नाम दिया जाता है जेमिनल, जैम बोलते हैं जेमिनल। अगर आर मतलब यहां कार्बन ही मान लो, सी एच थ्री मान लो, ठीक है, इधर कार्बन इधर कार्बन, एक क्लोरीन इधर एक क्लोरीन इधर, बाकी दो दो क्या है इनके पास, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, और यहाँ पे क्या है क्लोरीन, दो कार्बन दो क्लोरीन, इसे नाम दिया जाता है विकिनल, विकिनल, और शॉर्टकट इसे बोलते थे विक। ये जेमिनल है, जेमिनल, इसे क्या बोल देते हैं, जैम, जैम बोल देते हैं, ठीक है जी। एक कार्बन पे दो क्लोरीन जेमिनल, दो कार्बन पे लगातार दोनों पे क्लोरीन, उसे क्या बोलते हैं विकिनल पड़ोसी, विकिनल पड़ोसी।
इसमें कोई समस्या है क्या? इस मैकेनिज्म में देख लो, इस मैकेनिज्म में कोई समस्या है क्या? कोई समस्या नजर आई है तो पूछें और स्क्रीनशॉट दे मारे इसका, स्क्रीनशॉट दे मारे, स्क्रीनशॉट दे मारे, स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट। ठीक है जी, ये था मामला। अब देखते हैं अगले बार डर्जन प्रोसेस, डर्जन प्रोसेस, डर्जन प्रोसेस। ये क्या होती है डर्जन प्रोसेस? इसमें हम किसी एल्कोहल को S O C L two के साथ रिएक्ट करवाते हैं, S O C L two के साथ रिएक्ट करवाते हैं, इसे डर्जन प्रोसेस बोलते हैं। चलो लंबी क्लास हो जाएगी, इसको नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तब तक के लिए नमस्कार।